हेलो दोस्तों, होप कि आप लोगों को ये इम्पोर्टेंट स्पीसीज का जो फर्स्ट पार्ट है वो पसंद आया होगा। ये इसका सेकंड पार्ट है। मैंने आपको पहले भी बताया और फिर बता दे रहा हूँ कि ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है और हर साल इस इससे यूपीएससी और अदर एग्जाम्स में भी इससे क्वेश्चंस लगातार पूछे जाते रहते हैं। तो आप लोग इसे बहुत अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। और मैंने पिक्चर्स और जो भी इंफॉर्मेशंस हैं उनके साथ इसको प्रेजेंट किया है, तो आप अगर एक दो बार इसे देख लेंगे तब भी आपको इतनी नॉलेज, इतनी इंफॉर्मेशन आपके दिमाग में आ जाएगी कि आप इसको सिर्फ देख कर ही एग्जाम में क्वेश्चंस कर सकते हैं। तो इसी तरीके का एक तीसरा पार्ट है। इस तीन पार्ट में आ, मैं पूरे जितने भी दो हज़ार उन्नीस दो हज़ार बीस में जो इम्पोर्टेंट स्पीसीज रही हैं, जो कि किसी न किसी वजह से चर्चा में रही हैं, न्यूज़ में रही हैं, उनको मैं डिस्कस कर रहा हूं। तो इसे आप अच्छे से देख लें, इसे अच्छे से तैयार कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। नेक्स्ट स्पीसीज है एशियाटिक गोल्डन कैट। वैज्ञानिकों ने हाल में खोज की है कि गोल्डन कैट सिर्फ गोल्डन कलर की ही नहीं होती, बल्कि अरुणाचल प्रदेश में ये पांच रंगों में मिलती है। इसका वैज्ञानिक नाम कैटोप्यूमा टेमिनकी है और आई you C N की रेड डेटा लिस्ट में ये नियर थ्रेटन में शामिल है। ये पूर्वी नेपाल से नॉर्थ ईस्ट इंडिया और इंडोनेशिया तक पाई जाती है। भूटान और चाइना में दो गोल्डन कैट की प्रजातियां पाई जाती हैं। एक सिनेमन यानी कि दालचीनी के रंग की होती है और दूसरी अमेरिका में पाई जाने वाली जंगली बिल्ली ओसिलोट के रंग की होती है। नेक्स्ट स्पीसीज फ्रूट बैट है, जो हाल ही में निपा वायरस के इन्फेक्शन का वाहक होने के मामले में काफी चर्चा में रहा। फ्रूट बैट दक्षिणी और दक्षिणी पूर्वी एशिया में पाया जाता है और इसे ही फ्लाइंग फॉक्स के नाम से भी जाना जाता है और यह दुनिया के सबसे बड़े चमगादड़ों की प्रजाति में से एक है। फ्रूट बैट और नॉर्मल बैट में बेसिक डिफरेंस ये होता है कि नॉर्मल बैट अपना भोजन तलाशने के लिए अल्ट्रासोनिक वेव क्रिएट करते हैं, जबकि फ्रूट बैट अपना भोजन सूंघ कर यानी स्मेल करके तलाशते हैं और उसका पता लगाते हैं। निपा वायरस जूनोटिक डिसीज कहलाती है क्योंकि ये फ्रूट बैट जैसे जानवरों से फैलती है। नेक्स्ट स्पीसीज है गोल्डन लंगूर। इसके बारे में इंटरेस्टिंग बात यह है कि दो हज़ार पाँच में मनरेगा या M G NREGA Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act बनने के बाद गोल्डन लंगूर पहले जानवर होंगे जो इस गवर्नमेंट स्कीम का फायदा ले पाएंगे। अब आप सोच रहे होंगे कैसे, तो बात यह है कि आसाम के बोंगोई गांव डिस्ट्रिक्ट की डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी ने सत्ताईस दशमलव पाँच लाख रुपए का एक प्रोजेक्ट मनरेगा के अंतर्गत लॉन्च किया है, जिसमें अमरूद, आम जैसे पौधों को लगाया जाएगा, जिसके फल इन गोल्डन लंगूरों के लिए होंगे।
जिससे इन्हें भोजन की तलाश में मनुष्यों की रिहायशी इलाकों में नहीं जाना पड़ेगा, जहां पे ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से इनकी लाइफ हमेशा रिस्क में होती है। और कई बार जो लंगूर होते हैं वो रास्ता पार करते हुए मारे जाते हैं या फिर इलेक्ट्रिक करंट की वजह से मारे जाते हैं, तो इनकी जान बच पाएगी। ये काम काकोई जाना रिजर्व फॉरेस्ट में किया जाएगा। इसका वैज्ञानिक नाम ट्रैकीपिथेकस गी है और ये आसाम और भूटान में पाया जाता है। आई U C N की रेड डेटा लिस्ट में ये इंडेंजर्ड है और साइट्स के अपेंडिक्स वन में लिस्टेड है। आसाम की चक्रशिला सेंचुरी पहली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जहां गोल्डन लंगूर प्राइमरी स्पीसीज की तरह रहते हैं। ये लगभग छह सौ लंगूरों का घर है। नेक्स्ट स्पीसीज ब्लू व्हेल है, जिसके एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर यानी उसके जैविक स्वरूप को आंध्र प्रदेश के एक स्टूडेंट ने मरी हुई व्हेल की हड्डियों से फिर बना दिया। ये मरी हुई व्हेल आंध्र प्रदेश के समुद्री तट पे बह के आई थी। ब्लू व्हेल का कॉमन नाम बेलाइन ब्लू या बेलेना आजुल है। साइंटिफिक नाम इसका बेलेनोप्टेरा मस्कुलस है। ये लगभग सभी महासागरों में पाई जाती है, सिर्फ आर्कटिक को छोड़कर। ये धरती में पाया जाने वाला सबसे बड़ा जीव है, स्तनधारी होता है, जिसका भार लगभग दो सौ टन के करीब होता है और इसकी आवाज धरती पे पाए जाने वाले सभी जानवरों में सबसे तेज होती है। आई U C N की रेड डेटा लिस्ट की बात की जाए तो ये इंडेंजर्ड है और इंडिया की वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट उन्नीस सौ बहत्तर के अंतर्गत इसे शेड्यूल वन में रखा गया है। हेराक्लिस इनएक्सपेक्टेटस सुपर साइज पैरट या तोता था, जिसे हाल ही में न्यूजीलैंड में खोजा गया, जो आज से उन्नीस मिलियन साल पहले पाया जाता था। इसका साइज मानव शरीर का आधा लगभग एक मीटर होता था और इसका भार लगभग सात किलोग्राम का होता रहा होगा। ये एक फ्लाइटलेस बर्ड रही होगी, यानी ये उड़ सकने में सक्षम नहीं रही होगी। अगर बात करें जीवित स्पीसीज के बारे में तो तोतों की लगभग तीन सौ पचास जीवित स्पीसीज इस वक्त धरती पर मौजूद हैं, जिसमें जो सबसे बड़ी है वो उसका नाम काकापो है और ये भी न्यूजीलैंड में ही पाई जाती है और ये भी फ्लाइटलेस बर्ड है, यानी उड़ सकने में सक्षम नहीं है। नेक्स्ट स्पीसीज है impress tortoise. Wild life expert ने अरुणाचल प्रदेश में कछुओं की एक प्रजाति इम्प्रेस टॉर्टॉइज खोजी है, जो पहले इंडिया में कभी भी नहीं देखी गई। इसका साइंटिफिक नेम मनोरिया इम्प्रेसा है, जो आई U C N की लिस्ट में वल्नरेबल है। ये मुख्यतः Burma, South China, Thailand, Laos, Vietnam, Cambodia और मलेशिया के पहाड़ी जंगलों में पाया जाता है।
इसकी जो शेल होती है यानी ऊपर की कवरिंग होती है वो गोल्डन ब्राउन रंग की होती है और ये एशिया के जंगली कछुओं जिन्हें मनोरिया इमिस कहते हैं से बहुत छोटे होते हैं। नेक्स्ट स्पीसीज एक बटरफ्लाई मींस तितली की प्रजाति तमिज मारवा है, जिसे तमिल योमन भी कहते हैं, जिसे तमिलनाडु गवर्नमेंट ने स्टेट बटरफ्लाई का दर्जा दिया है। इसका साइंटिफिक नेम सिरोकोरोवा थाइस है। ये वेस्टर्न घाट्स और श्रीलंका में पाई जाती है। इस डिसीजन के बाद तमिलनाडु भारत का पांचवां राज्य बन गया है जिसने अपनी स्टेट बटरफ्लाई घोषित की है। सबसे पहले महाराष्ट्र ने ब्लू मॉर्मन बटरफ्लाई को स्टेट बटरफ्लाई घोषित किया था, फिर उत्तराखंड ने कॉमन पीकॉक बटरफ्लाई को, फिर कर्नाटका ने साउथर्न बर्ड विंग्स बटरफ्लाई को और केरला ने इसके बाद मालाबार बैंडेड पीकॉक बटरफ्लाई को स्टेट बटरफ्लाई घोषित किया है। नेक्स्ट स्पीसीज आर्कटिक फॉक्स है, जिसने समुद्री बर्फ पे सिर्फ छिहत्तर दिनों में इक्कीस सौ पचहत्तर माइल की नॉर्वे से कनाडा की यात्रा करके वैज्ञानिकों को चौंका दिया है। वैज्ञानिक इसके इतने कम समय में इतनी लंबी यात्रा करने की इस कैपेबिलिटी पर रिसर्च कर रहे हैं कि आखिर ऐसा कैसे एक जीव कर सकता है इक्कीस सौ पचहत्तर किलोमीटर सिर्फ छिहत्तर दिनों में, वो भी जो समुद्री बर्फ होती है उस पर। इसका common name Arctic fox, coastal fox, polar fox या स्नो फॉक्स है। साइंटिफिक नेम इसका वल्प्स लैगोपस है। रेड डेटा लिस्ट में ये लीस्ट कंसर्न है। ये आर्कटिक रीजन में अर्थ के नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में पाई जाती है। तो होप कि इस वीडियो में दी गई जानकारियां आपको पसंद आई होंगी। इसका तीसरा पार्ट भी मैं बहुत जल्दी अपलोड करूंगा। Thank you so much.